अरे कुछ लगा लो, छाला हो जाएगा।
नहीं पड़ता दादी,
जिद्दी तो इतनी है कि कोई बात सुनना ही नहीं है। मैंने कहा था कि मैं भून दूं, लेकिन नहीं, हाथ भी जला लिया, उंगलियां अलग काट ली।
हाथ जल गया लेकिन हलवा तो नहीं जला ना।
अगर मैं बनाती ना तो ना हाथ जलता और ना उंगलियां कटती। चलो दो बस।
तो इसमें मेरे हाथ का जायका और मोहब्बत कैसे आती?
तुम्हारे हाथ के जायके का क्या करना है उन्हें?
क्या हो गया दादी, वो घर है मेरा, वो लोग मेरे अपने हैं।
हजार बार समझाया है तुम्हें कि तुम्हारा घर ये है, तुम्हारे अपने सिर्फ मैं और तुम्हारे अब्बा हैं। वो हमारे मालिकों का घर है और हम उनके नौकर हैं।
दादी मैंने आपको लाख दफा बताया, वो मुझे अपनी बेटी जैसा समझते हैं।
बेटी समझने से तुम उनकी बेटी नहीं हो जाओगी, रहोगी तुम उनके मुंशी की ही बेटी। Mahapara कैसे समझेगी ये लड़की? Mahapara समझा करो बेटा।
मुंशी की बेटी की तकलीफ पे कोई इतना तड़पता नहीं है और ना ही इतने बड़े कॉलेज में पढ़ाता है। वो तो मुझे अपना समझते हैं, आप उन्हें अपना नहीं समझती।
Mahapara अपनाइयत जताने से कोई अपना नहीं हो जाता।
हाँ पता है मुझे, आपकी नजर में अपनायत सिर्फ खून के रिश्तों में होती है।
अपनाइयत सिर्फ बराबरी के रिश्तों में होती है।
दादी प्लीज आज ये सारी बातें नहीं, आज बहुत अच्छा दिन है, आज नहीं।
अच्छा चलो इस पे कुछ लगा लेना, छाला पड़ जाएगा।
हरगिज नहीं। अम्मी जी को पता चल गया ना वो परेशान हो जाएंगी। और अब्बा को भी मेरी उंगलियों के बारे में मत बताइएगा, वो दुखी हो जाएंगे। अब मैं चाहती हूँ अम्मी जी इंतजार कर रही होंगी।
कब समझेगी ये लड़की?